कि रिसलेस लेक सिंड्रोम के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूं आईए आपका स्वागति मेरा ना में डॉक्टर दीपक रहेकर में मनोविकार सेख्स रूप सम्मोहन तथा वेस्टर्मुक्त अजियों महाराश्टी में अकुला में प्रैट्टिस करता हूं कभी सरे पेशन हमारे पास में आते बोलते कि एदि हम एक जगह पे बैठे तो पैर हिलाना पड़ता है ऐसे ताकि नहीं तो फिर वह ऐसा बहुत बेचे नहीं होती पैरों में ऐसा कुछ तो भी लगता कि चल रहा है पैर में पैरों को ऐसा हिला दिया तो ठीक लगता है या दिशीी के जगले तो ठीक लगता है और फिर एक्टिविटी करते तो ठीक लगता है और या फीर एसे चलते रहा था है मतलब चलेंगे तोड़ा मसाज करेंगे तो ठीक लगेगा फिर सो जाना फिर सोने के लिए तोड़े लेटे तो फिर वह जाएंगा फिर नेन खुल जाएगगे मतलब को नेन लगती भी नहीं, एकटीलियू? नेन जैसे लगते लगते उनको ऐसे ठडब से जा जा जाएंगी, और पेर हिलाने की आगी.. पेर हिला है तो अच्छा हो जाता है मतलब पर को कुछ तो भी मुवमेंट किया तो अच्छा हो जाता है तो ऐसा यह बिमारी रेस्लेस लेक सिंड्रोम वह लेक जो है मतलब पर रेस्लेस हो जाते हैं उनको हिलाना पड़ता है दबाना पड़ता है और फिर बाद में अच्छे हो जाते हैं काभी सारे लेट नाइट कि वज़े से ऐसा हो सकता है फिर आयन एंड फोलिक ऐसी डेफिशेंसी जो है उससे यह हो सकता है फिर फिर रुमाइड़ आर्थराइटिस डाइबितीस ठायरिक डिसेज यह फिर अब्स्ट्रेटिव पुरमेडरी डिसेज ऐसे अलग अलग बीमारी से मतलब यह बीमारी बौडिली होने से यह बीमारी हो सकती है इसमें इन्विस्टिगेट जो करना पड़ता है फिरिटीन लेवल देखना पड़ता है सीरन फिरिटीन लेवल वह कम है क्या तो उसका इलाज करना पड़ेगा दोपामिन अर्गुनिस दवाई या जो है ग्प्रेमि पेक्जाल तो इसमें काम में आती है उससे फैदा होता है या रोपी नेरॉल जो दवाई है वो भी इसमें काम में आते रहे दिये बाकि जो नॉन फर्मेकलोजिकल जो ट्रीक्मेंट है वह एक तो अल्कोहल अवाइड करना चाहिए सेमाई करना जुरूरी है मसाजिगिए मसाज करते पैरों को ठीक लगता है मतुलब गरं पानी या यह थेंड़े पानी से बसे उसमें फ्यादा हो सकता है तो दे लेट नाइट तक नीन नहीं आने से बेचे नहीं होते रहती है तो फिर बॉडिली डिस्ट्रब्बन्स हो जाता है तो इसका इलाज करना जरूरी है और इलाज कर दिक में चलो होता है मतलब 35 40 के बाद में शुरू हो जाता है विए देखने के लिए बब धिन्यमाद टैंक्स पर वॉचिंग जाता है लाट मैंनोस twice लाट मैंनोस